नमस्कार, मैं मयूरी, मैं बनाने जा रही हूँ कैपसिकम की भाजी चलिए, इंग्रीडियन्स देख ले हैं दो बड़े कटे हुए कैपसिकम, एक छोटा प्याज, एक टमाटर बारिक कटा हुआ एक टेबल स्पून गालिक, आधा इंच अध्रक के तुकड़ा बारिक कटा हुआ, दो छोटी हरी मिर्च बारिक कटी हुई, एक टीज halten जीरा एक टेबल पून कुरियंडर पाउडर, एक टीसपून हल्दी आधा टीजाज की लाल मिर्श का पाउडर दो या तीन टेबल स्पून टेल नमक स्वाद अनुसार तो चलिए फटा-फट से बनाते हैं काप्सिकम की भाजी दो टेबल स्पून टेल डालेंगे जीरा सौते करेंगे एक टी स्पून जीरा स्प्लटर होने पर इसमें हम अनियन डालेंगे अनियन डालेंगे अनियन को फ्राय करेंगे अनियन का पूरा पानी निकल जाने के बाद इसमें हम टमाटर डालेंगे अब इसमें हम एक बारिक कटा टमाटर डालेंगे एक टेबल स्पून गार्लिक डालेंगे अधा इंच अध्रक का तुकडा बारिक कटा हुआ दो चोटी हरीमिट बारिक कटी हुई एक टी स्पून हल्दी आधा टी स्पून लाल मिर्श का पाउडर एक टेबल स्पून कोरियांडर पाउडर अब इसे हम मिक्स करेंगे अच्छे जाएं अब इसमें हम काप्सिकम डालेंगे और सारा का सारा मसाला जो है वो पोट कर देंगे काप्सिकम को अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें अब नमक डालेंगे टेस्ट की हिसाब से नमक डालेंगे थोड़ा और मिक्स करेंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक काप्सिकम जो है शॉप नहीं हो जाते आप अगर इसे थोड़ा क्रंची रखना चाहें तो वैखा भी कर सकते हैं चलिए फ्लेम लो करेंगे जब दें और पकने दें चलिए हमने तो काप्सिकम की भागी तयार कर ली आप पराठे बनाएं साथ मिलकर खाते हैं इसे एक बोल में निकालें आप क्क萨 तयार में और इसे पुरियां को अते हैं झाल झाल